कुमारी शैलजा के बाद एक और कांग्रेसी ने सीएम हुड्डा पर हमला बोला है। जी हां, फरीदाबाद के पूर्व कांग्रेसी सांसद अवतार भड़ाना ने सोनिया गांधी और राहुल गांधी से मिलकर कांग्रेस संगठन में फेरबदल की वकालत की है। उन्होंने सीएम हुड्डा को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि उन्हें नैतिक रूप से प्रदेश में कांग्रेस की हार की जिम्मेदारी लेनी चाहिए।
हरियाणा की राजनीति में लगातार मुख्यमंत्री हुड्डा निशाने पर हैं। विपक्षियों के साथ साथ उनकी अपनी पार्टी के नेता उन पर जमकर हमला बोल रहे हैं। ताजा बयान उन पर फरीदाबाद के पूर्व सांसद और कांग्रेस के राष्ट्रीय सचिव Avtar Singh Bhadana का है। उन्होंने कहा कि लोकसभा चुनाव में पार्टी की हार की ज़िम्मेदारी प्रदेश के मुख्यमंत्री की है और उन्हें अपनी ज़िम्मेदारी से भागना नहीं चाहिए।
नहीं, लेनी चाहिए। निश्चित तौर पर वो हमारे प्रदेश के मुखिया हैं और प्रदेश के मुखिया के नाते जो कुछ है उनको ज़िम्मेदारी लेनी चाहिए और एक ज़िम्मेदारी को एक दूसरे पर फेंकने से काम नहीं चलना कि शैलजा उसके ऊपर डालेगी, वीरेंद्र सिंह जी उसके ऊपर डालेगा। सबकी सामूहिक ज़िम्मेदारी है और प्रदेश के मुखिया के नाते उनकी बड़ी ज़िम्मेदारी है, वो सारी ज़िम्मेदारी को ले।
उन्होंने सोनिया और राहुल गांधी से मिलकर प्रदेश में चल रहे हालात की जानकारी भी दी। उन्होंने आलाकमान से मांग रखी कि पार्टी में बड़े फेरबदल की ज़रूरत है, चाहे वो ऑल India congress कमेटी हो या फिर प्रदेश या फिर यूथ कांग्रेस, सभी स्तर पर बड़े बदलाव की ज़रूरत है।
हम राहुल जी को भी जो कुछ स्टेट के बारे में या देश की बदलते हुए हालात के बारे में हो सकता था उनको रखा है और एक गंभीर मंथन हो रहा है। हमने कहा है कि काफ़ी कुछ परिवर्तनों की ज़रूरत है और निश्चित तौर पर चाहे यूथ कांग्रेस हो, चाहे एआईसीसी हो, चाहे स्टेट हो, उन सब में एक बड़े परिवर्तन की ज़रूरत है। नए चेहरे, नए लोग, नई ऊर्जा के साथ फिर कांग्रेस को खड़ा करने की ज़रूरत है।
भड़ाना ने मुख्यमंत्री और आलाकमान को चेताते हुए ये भी कहा कि अगर वक्त रहते पार्टी में सब कुछ ठीक नहीं किया गया तो लोकसभा चुनाव जैसे परिणाम विधानसभा चुनाव में भी देखने को मिलेंगे।
फिर एक नए परिवर्तन के साथ जनता जन भावनाओं को ध्यान में रखकर, कांग्रेस के कार्यकर्ताओं को ध्यान में रखकर एक नई कांग्रेस को के साथ उतरेंगे तो विधानसभाओं में अच्छे रिजल्ट होंगे। अगर यही दौर रहा जो पार्लियामेंट में रहा है तो उसके रिजल्ट भी खराब होंगे।
भड़ाना से पहले कुमारी शैलजा भी सीएम हुड्डा पर निशाना साध चुकी हैं। उनसे प्रदेश में हुई हार के लिए ज़िम्मेदारी लेने की बात कही जा चुकी है, लेकिन ऐसे में देखना होगा कि आलाकमान कहां तक भड़ाना की बात से सहमत नजर आता है। दिल्ली से राहुल शर्मा की report, day and night news.
खबरों की दुनिया में आइए। हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए। हम मिलेंगे Facebook पर, हम दिखेंगे यूट्यूब पर, हमें फॉलो कीजिए Twitter पर। खबरों के साथ बने रहिए रात दिन।